Hello everyone, welcome to AptiGuru और D I special session में आपका स्वागत है। जिसने अभी तक AptiGuru channel को सब्सक्राइब नहीं किया है काइंडली कर लो और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दिया करो, राइट। और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे। ओके, तो देखते हैं, लाइन चार्ट करेंगे आज। ओके, हम पहले टेबल कर चुके हैं, पाई कर चुके हैं, अब लाइन चार्ट करेंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है फर्स्ट, ऐसे ही बस लाइन दिखाने के लिए आपको, तो जल्दी से आप आंसर कर सकते हैं। एक लाइन पे इसने अनएम्प्लॉयड परसेंटेज ऑफ अनएम्प्लॉयड दे रखा है, बट ये बता रखा था कि सेम पॉपुलेशन है सबकी, सेम पॉपुलेशन है तो मतलब बेस सेम है, हंड्रेड मान सकते हो सबकी, राइट। तो which country has the highest percentage of unemployed people, तो जो सबसे ऊपर दिख रहा है वही आंसर है, राइट। कौन सा है? डी। तो डी की सिक्सटी परसेंट अनएम्प्लॉयड है, तो वही percentage highest, right. Okay, the number of people unemployed in the country C is what percent of number of people unemployed in F. C में ट्वेंटी है, एफ में ट्वेंटी फाइव है। देखो आप कहोगे परसेंटेज है बट बेस सेम है, राइट। तो वो एक्स का ट्वेंटी परसेंट होगा और वो एक्स का ही ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा, तो रेशियो तो दोनों का सेम ही रहेगा, ट्वेंटी बाय ट्वेंटी फाइव या four by five which is eighty percent, right. Eighty percent होगा, राइट। सी का जो अनएम्प्लॉयड है वो एफ के अनएम्प्लॉयड से। चलो नेक्स्ट पे, which countries have the low unemployment percentage as compare to the average. ये थोड़ा सा आपको एवरेज निकालना पड़ेगा। So thirty, forty, seventy and twenty, ninety, sixty, one fifty, one sixty, one eighty five. So one eighty five by six average निकलेगी thirty point five by six कितना होता है, eight three. So thirty point eight three average निकल रही है। वो कह रहा है किस किस कंट्री की lower than lower than average है, low as compare to average. तो ये भी लो है, ये भी लो है, ये भी लो है, ये भी लो है, जो थर्टी पॉइंट एट थ्री से लो है। सो ये है A C E F, A C E F आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, C E F A, right. Okay, तो चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। Find the ratio of unemployed unemployment unemployment between the country A and D, right. तो सीधा करो, ए और डी थर्टी और sixty, one is to two हो जाएगा, राइट। इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता। ओके, ये बहुत ही ज्यादा सिंपल है, इसको मैं जल्दी से स्किप कर लेता हूं, नेक्स्ट पे आता हूं। Find the difference between the percentage of people unemployed in B and C. B में फोर्टी परसेंट है, सी में ट्वेंटी परसेंट, डिफरेंस हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट का।
right, twenty percent of the same base. Okay, तो चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। ये तो बहुत ही सुपर डुपर इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। ये फिर थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दिया है in thousands, in thousands, four different article हैं। ये है लैपटॉप, मोबाइल, टेबलेट और Kindle. What is the average profit earned, okay, on selling all the four items. Average देखो यहां प्रॉफिट कितना है, यहां सिक्स थाउजेंड प्रॉफिट है, यहां फोर थाउजेंड का प्रॉफिट है, यहां अच्छा सी पी ऊपर है, एस पी नीचे है तो लॉस है, तो माइनस टू थाउजेंड का लॉ, ये लॉस हो गया टू थाउजेंड का, और यहां वन टू थ्री फोर, तो फोर थाउजेंड का प्रॉफिट है। तो कितना हो गया, six plus four ten, ten and ये माइनस टू करके ट्वेल्व आ गया टोटल। तो twelve thousand divided by four, three thousand का एवरेज प्रॉफिट आ गया। उसने पूछा था एवरेज प्रॉफिट, तो टोटल प्रॉफिट हो रहा है ट्वेल्व थाउजेंड, अगर एक एक आइटम सबका बेचते हैं तो थ्री थाउजेंड का एवरेज प्रॉफिट आ गया। ओके, तो चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। The cost price of the Kindle is what percent more or less than the selling price of tablet. Selling price of tablet है twenty, cost price of Kindle है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी से कितना ज्यादा है, फोर ज्यादा है ट्वेंटी से, one by five, one by five कितना होता है, ट्वेंटी परसेंट। तो ये भी आसान है, कोई खास मुश्किल नहीं है, बट प्री में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, राइट, प्री एग्जाम्स में, प्रीलिम्स में आपके ऐसे क्वेश्चन आते हैं। The profit earned on laptop is what percent of that of mobile. Profit earned on laptop कितना है, सिक्स थाउजेंड, राइट, मोबाइल पे कितना है, फोर थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड फोर थाउजेंड का कितना परसेंट है, six by four, three by two, three by two कितना होता है, one fifty percent, right, three by two one fifty percent into hundred कर लो, three hundred by two one fifty आ जाएगा। ओके, चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। What is the ratio of cost price of mobile? Cost price of mobile क्या है, twenty thousand and Kindle, okay and Kindle add करना है, राइट, तो twenty four, twenty plus twenty four कितना हो गया, twenty forty four. And selling price of laptop and tablet, tablet का सेलिंग प्राइस क्या है, ट्वेंटी, तो थर्टी सिक्स एंड ट्वेंटी कितना हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स, तो forty four is to fifty six पूछ रहा है वो, ये हो गया four into eleven, four into fourteen, eleven is to fourteen आपका आंसर आ जाएगा, right. Total cost price of mobile and Kindle आया था फोर्टी फोर थाउजेंड और total selling price of laptop and tablet ये fifty six thousand, forty four is to fifty six is eleven is to fourteen, right.
If table is sold at twenty percent profit, tablet is sorry tablet is sold at, यहां लॉस में बेच रहा था, ये उसका कॉस्ट था ट्वेंटी टू, उसको अगर ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट लेता, ट्वेंटी परसेंट इसका कितना हो जाता फोर पॉइंट फोर, यानी कि ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर पे बेचता। तो what is the difference between actual selling and new selling? अच्छा, एक्चुअल सेलिंग थी ट्वेंटी, न्यू सेलिंग है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर, तो डिफरेंस है सिक्स पॉइंट फोर थाउजेंड, तो कितना हो जाएगा sixty four hundred, six point four thousand है ये, राइट। ओके, तो ये भी इजी था, ज्यादा मुश्किल नहीं था। अब आ जाते हैं एक्चुअल क्वेश्चन। ये L I C double A O का ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जो अभी सेवनटीन्थ फेब को एग्जाम हुआ था उसमें से क्वेश्चन है, राइट। ये देखेंगे नंबर ऑफ पेन्स दे रखे हैं, सोल्ड एंड अनसोल्ड। ये सोल्ड है, देखो ये पंद्रह पंद्रह का गैप है, तो एक लाइन तीन तीन की है, तो सेवेंटी फाइव माइनस थ्री ये सेवेंटी टू है, ये ट्वेंटी फोर है, ये सिक्सटी सिक्स है, एक एक लाइन थ्री थ्री उसकी है, थ्री यूनिट की, तो ये आपका ट्वेंटी सेवन होगा, ये सेवेंटी फाइव, ये सिक्सटी और ये फिफ्टीन, राइट। तो what is the average of number of pens remain unsold A in A B C? A B C का इनका एवरेज ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सेवन और थर्टी अगर मैं ऑर्डर में लिखूं तो इन तीनों का एवरेज, बट ये तीनों नंबर एपी के हैं तो मिडिल टर्म एवरेज होती है। एपी में अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में मिडिल टर्म एवरेज होती है, राइट। तो ये तीनों एपी में है, प्लस थ्री प्लस थ्री, तो मिडिल टर्म एवरेज होगी, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं थी। What is the ratio of number of pen sold from shop B and D? B पे सोल्ड है सिक्सटी सिक्स एंड डी पे सोल्ड है सिक्सटी। रेशियो करेंगे तो six into eleven, six into ten, so eleven is to ten is the correct answer. Again बहुत इजी, राइट। ये एक्चुअल क्वेश्चन है, आप देख लो, राइट। तो ऐसे ही पूछे जा रहे हैं प्रीलिम लेवल पे, right. What is the difference between the number of pen sold from shop C, okay shop C, and the number of pens remain unsold in D? ये फिफ्टीन है, तो डिफरेंस कितना होगा सिक्सटी का, राइट, बिल्कुल सही है। Okay, easy again. In shop A if twenty five percent of the pen sold, okay ये सेवेंटी टू सोल्ड थे, इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट एटीन हो जाएगा, and fifty percent of the pens remain unsold, okay ये है आपका ट्वेंटी फोर, इसका fifty percent means twelve. These are defective, अच्छा these are defective, so total defective बताने हैं, right. How many pens in shop A are defective? eighteen and twelve, thirty, right, thirty are defective. Okay, चलो नेक्स्ट पे आ जाओ।
If the number of pens sold from shop D and X, okay, एक X shop आ गई एक और, और सोल्ड की बात कर रहा है are in the ratio four is to three, यहां सोल्ड है सिक्सटी, अगर फोर is to three में करना है तो four into fifteen, three into fifteen, forty five, तो यहां फोर्टी फाइव सोल्ड है राइट एक्स के लिए, and five pens remain unsold in X, तो फाइव अनसोल्ड है। Then find the total number of pens sold and unsold together in X, forty five plus five, fifty. Very very easy again, right, बहुत इजी क्वेश्चन थे, राइट, आराम से आपने सॉल्व कर दिए फटाफट। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये SBI PO का ट्वेंटी ट्वेंटी टू का मेमोरी बेस्ड है, सेवनटीन दिसंबर twenty twenty two shift one में जो पूछा गया, राइट। तो इसमें जो डेटा कुछ ऐसा था कि ये जो है ये P plus Q, right, यानी कि दोनों दो जो different four different warehouses, two different type of quantities, P and Q दो ही क्वांटिटी है दो, राइट। uh, और ये कह रहा है uh, अच्छा नीचे P सिर्फ, ये P only, ये P plus Q, तो इसका मतलब ये Q आ जाएगा। These are the quantities displaced from the warehouse, okay. तो ये अगर सेवन फिफ्टी है, ये अगर थ्री फिफ्टी है तो Q हो जाएगा फोर हंड्रेड। ऐसे ही अगर ये सिक्स हंड्रेड है, ये टू फिफ्टी है तो Q हो जाएगा थ्री फिफ्टी। टोटल अगर सिक्स फिफ्टी है और ये फोर हंड्रेड है तो यहां आ जाएगा टू फिफ्टी, राइट, चेक कर लेना। और यहां पे एट हंड्रेड है और ये थ्री फिफ्टी है तो ये फोर फिफ्टी आ जाएगा, राइट। तो चलो क्वेश्चन देखते हैं कैसे हैं। What is the average number of Q type of quantity. अब Q type of quantity मैंने वैसे निकाल ली थी, राइट। कितना कितना था Q, four hundred, three fifty, two fifty, four fifty. यहां फोर हंड्रेड था, यहां थ्री फिफ्टी, टू फिफ्टी और फोर फिफ्टी। वो कह रहा है average number of Q type of quantity displaced by warehouse B, C and D, इन तीनों का एवरेज। ये देखो तीनों फिर से two fifty, three fifty and four fifty A P में है। मिडल टर्म कौन सी होगी ये, तो थ्री फिफ्टी आपका एवरेज होगा। देखो आप ऑर्डर में लगाओगे तो two fifty, three fifty and four fifty. अगर एपी में तीन क्वांटिटीज हो तो मिडल टर्म एवरेज होता है, राइट, तो थ्री फिफ्टी एवरेज आएगा। ओके, नेक्स्ट पे आ जाओ। If each P type of displaced quantity cost rupees two seventy-five to a warehouse, then find the total cost borne by all four warehouse from selling all P type of quantities. तो पहले P type निकाल लो कितनी है, ये P type की ही दे रखी थी, तो ये थ्री फिफ्टी है, ये टू फिफ्टी है, ये फोर हंड्रेड है और ये थ्री फिफ्टी है। So three fifty, two fifty, six hundred, four hundred, thousand, one three five zero total आ गई। उसको टू सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करना है, राइट। आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो टू सेवेंटी फाइव से, अदरवाइज अदरवाइज जैसे टू सेवेंटी फाइव, ओके, देखो आ, बहुत तरीके इसको मल्टीप्लाई करने के। आप ऐसा कर सकते हैं कि टू सेवेंटी फाइव जो होता है वो फाइव फिफ्टी का आधा होता है, राइट, या वो इलेवन हंड्रेड का बाय फोर होता है। तो आप अब अब इलेवन से मल्टीप्लाई कर दो वन थर्टी फाइव को, वो आसान है, राइट। थर्टीन फिफ्टी में वन थर्टी फाइव ऐड करते तो फोर्टीन एटी फाइव, राइट। इसके बाद आपकी जीरो लग जाएंगी तीन, ओके, डिवाइडेड बाय फोर करोगे तो अब कर दो, फोर से डिवीजन आसान है। So four three twelve two eight four into seven, five hundred को वन ट्वेंटी फाइव आता है, तो three seven one two five zero A option आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। मल्टीप्लाई आप जैसे मर्जी कर लो, आपकी मर्जी है। आप वन थ्री फाइव जीरो को भी twenty seven hundred by two लिख सकते थे अगर ट्वेंटी सेवन का टेबल आपको आता है, right. Otherwise two seven five को मैंने इलेवन हंड्रेड बाय फोर लिख लिया और इलेवन का टेबल आता था और बाय फोर इजी था, राइट। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। सो, ये क्वेश्चन थोड़ा रिलेटिवली टाइम, मतलब हल्का सा उसने टाइम लिया इस सेट ने, बाकी सेट तो बहुत इजी थे। Okay, if the number of Q type of displaced quantities for warehouse E, एक और वेयरहाउस आ गया E, is sixty-two point five percent more than the number of Q type of quantity displaced by warehouse A, right? Okay, तो warehouse A की Q type कितनी थी? ये सेवन फिफ्टी टोटल था, P three fifty था, तो Q type की यहां पे फोर हंड्रेड था, और सिक्सटी टू पॉइंट फाइव परसेंट होता है फाइव बाई एट, इसका फाइव बाई एट ज्यादा, यानी कि eight into fifty five two fifty ज्यादा, तो फोर हंड्रेड से टू फिफ्टी ज्यादा सिक्स फिफ्टी था। तो ये तो आपकी Q type की क्वांटिटी आ गई जो वेयर हाउस ई की, right. And the number of P type of displaced quantity of warehouse E is two fifty more than the number of Q type of quantity displaced by the same warehouse. इसमें टू फिफ्टी ज्यादा, राइट, टू फिफ्टी ज्यादा करोगे तो कितना हो जाएगा, six two eight one nine, right. तो उसने पूछा है then find the total number of quantities displaced by warehouse E. Total कितना हो गया, nine six fifteen fifty, right. E option fifteen fifty would be your correct answer, right. Okay, चलो नेक्स्ट पे आ जाओ फिर। The total number of P type of quantity displaced by warehouse A, C and D. Okay, P हमारे पास है ये थ्री फिफ्टी, ये फोर हंड्रेड और ये three fifty. A, C and D की टोटल P की हो गई three fifty, three fifty, seven and four, eleven hundred total. Is approximately what percentage of the total number of quantity displaced by all four? Total quantity displaced by all four. यह है सेवन फिफ्टी, six hundred, six fifty and eight hundred. ये seven fifty and six fifty हो गए, fourteen and six, right, two thousand eight hundred, right. Two thousand eight hundred का कितना परसेंट है, राइट? तो ये कितना हो जाएगा eleven by twenty eight, twenty eight into four से थोड़ा कम, थर्टी नाइन परसेंट चलेगा। देख लो twenty eight into three eighty four, eighty four करेंगे तो बचेगा कितना, हंड्रेड टेन में से sixteen twenty six, two six zero, right. पक्का ही नाइन आएगा, right. Thirty nine percent would be the correct answer. Okay, otherwise मैंने ऐसे गेस किया था twenty eight into four hundred twelve होता है, ये हंड्रेड टेन के करीब बनेगा, मतलब जब आप इंटू हंड्रेड करेंगे तो ऊपर eleven hundred by twenty eight हो जाएगा, राइट। तो वहां आपका ट्वेंटी एट इंटू फोर्टी होता तो इलेवन ट्वेंटी होता, ये इलेवन हंड्रेड है। ओके, तो काफी क्लोज है, thirty nine percent is the correct answer. Out of the total number of quantity displaced by all four warehouses, forty-two point eight five percent are returned back. देखो टोटल अभी हमने निकाला था अट्ठाईस सौ था टोटल, forty two point eight five होता है थ्री बाय सेवन, राइट, ये होता है forty two point eight five percent, right. अगर मैं इसका थ्री बाय सेवन कह दूं तो seven into four three twelve hundred आ जाएगा। ये कहता है this is return back due to some defect and then find the total number of quantity that are accepted and not return back. तो सीधा इसमें से माइनस कर दो तो सोलह सौ हो जाएगा जो नहीं रिटर्न बैक हुई, राइट। या आप सीधा ट्वेंटी एट हंड्रेड का फोर बाय सेवन निकाल सकते थे, वो सीधा सिक्सटीन हंड्रेड आ जाता। अगर थ्री बाय सेवन वापिस आया है तो फोर बाय सेवन वापिस नहीं आया, राइट। ओके, तो चलो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। तो ये पक्का ही आप आप देखो वीडियो को शेयर भी करा करो अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो, right. See you in the next session. Bye bye, नमस्ते, जय हिंद।